एक बार आप एक शेयर चेक करें कि Tata Motors का एक्चुअली कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग डाटा वगैरह ऐसा तो नहीं बन रहा, लेकिन हाँ ऑटो के सेल्स के नंबर आते हैं एक तारीख को, ठीक उससे पहले आ रही है एक्सपायरी, अमूमन आती है। तो होता क्या है कि जो शॉर्ट्स है वो टिपिकली थोड़े कट जाते हैं और या लॉन्ग हो गए वो भी कट जाएंगे, एक नया सिलसिला सा शुरू हो जाता है। तो एक बार जरा Tata Motors को भी चेक कर लो, कुछ चेंज हो रहा है क्या, क्योंकि 400 के बेहद करीब है। आपने इस चीज़ को नोटिस किया होगा कि 400 ब्रेक नहीं करता ये।
बिल्कुल Tata Motors लेवल ब्रेक नहीं बढ़ रहा, बट कंसर्न ये कि फॉलोअप भी नहीं आता है। आप देखिए Tata Motors को पिछले लगभग आप तीन चार वीक से तो बार बार यहाँ पे जो सपोर्ट है वो 405 407 के आसपास आता है, बट ऊपर में 422 425 निकल नहीं रहा है। तो 400 मेजर सपोर्ट रहेगा, ये लेवल तोड़े तो ध्यान रखें, अदरवाइज ये इस दायरे में कंसोलिडेट करता हुआ नजर आएगा। कोई अग्रेसिव स्टेंस नहीं है, बट 400 के सपोर्ट को शायद ये स्टॉक वैल्यू दे सकता है।
कंपनीज पर जाते हैं एक बार। हालांकि मैं आपको कल्याण ज्वेलर्स वापस दिखा देता हूँ, जहाँ पे करीब पौने तीन परसेंट इक्विटी का हाथ बदला हुआ है, यानी कि सौदा हुआ है। वो शेयर अभी भी आठ परसेंट की गिरावट के साथ ही ट्रेड कर रहा है। ये आप कल्याण ज्वेलर्स बाकायदा इस समय डेज लो पे ही टिका हुआ है, किसी तरह की कोई खास recovery, pull back as such कुछ नहीं आ रहा। ये ब्लॉक का इम्पैक्ट इस शेयर को आठ परसेंट नीचे रखे हुए है। खैर
अंकुश, आपने अपनी राय दी थी बाजार खुलने से पहले और स्टॉक में एक अच्छा अपमूव है। चलिए अगला सवाल आपसे लेते हैं। रियल एस्टेट पैक में अगर देखें निफ्टी नेक्स्ट कैटेगरी में डीएलएफ के स्टॉक में एक अच्छी मजबूती दिख रही है और साथ ही हम देख रहे हैं मिड कैप प्लेज में शोभा लिमिटेड और साथ ही प्रेस्टीज एस्टेट जैसे कुछ काउंटर्स हैं जो कि इस वक्त परफॉर्म करते हुए नजर आए हैं। शोभा लिमिटेड में आज वैसे चार्ट स्ट्रक्चर जो है वीक दिख रहे हैं, आ, लेकिन डीएलएफ के चार्ट्स देखें और मिड कैप में भी इनफैक्ट गोदरेज प्रॉपर्टीज के चार्ट देखें और आप बताइए इन स्टॉक्स पर राय क्या रहेगी।
You know, अगर आप न्यूज फ्लो देखें तो रियल एस्टेट में सेल्स जो है काफी बढ़ रही है, but that is not translating into share price movement at all. अगर मैं डीएलएफ भी यू नो देखूं, सो साल की शुरुआत से यू नो 380 के जो जोन्स हैं इसको कहीं मीनिंगफुली ना क्रॉस कर पाया है ऑन द अपसाइड और ऑन द डाउन साइड 340, तो एक रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। मेरे हिसाब से इसको आप यू नो अवॉइड कर सकते हैं। There are days and there are you know sessions जहां पे इसमें एक अच्छा खासा बाउट आता है, बट कोई एक सस्टेन्ड मूव नहीं है। सो, इस लिहाज से ट्रेडर्स के लिए इसमें एंट्री कर पाना और यू नो एक व्यू बना पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, रादर प्रॉफिट्स बनाना मुश्किल हो जाता है। तो थोड़ा सा इसमें आप यू नो अवॉइड ही करके चलें, क्योंकि जब तक क्लियर ब्रेकआउट नहीं मिलता, डायरेक्शन नहीं मिलता, तब तक आप ना लॉन्ग कर पाएंगे ना शॉर्ट कर पाएंगे। So that is the view on you know DLF. 340 and 380 की जो रेंज है इसी में ट्रेड कर रहा है। On good days maybe you know you can go long, but otherwise मैं कहूंगा थोड़ा सा अवॉइड ही करें। Godrej Properties on the other hand is a very clear you know downward trend. आप इसमें देखिए जो इसके यू नो एवरेजेस हैं उसको एक एक करके क्रॉस किए जा रहा है, मतलब पहले 200 डे, फिर 50, फिर 20 day moving average, it's been crossing its you know moving averages and sliding lower. तो अभी भी इसमें कहीं बेस फॉर्मेशन हुआ नहीं है। जब तक ये नहीं होता तब तक इसमें बाइंग की सलाह दे पाना तो देखिए बहुत ही मुश्किल है। शॉर्ट पोजीशन हो तो ये बहुत ही अच्छा कैंडिडेट है, इसको आप यहाँ से यू नो राइड कर सकते हैं। फ्रेश शॉर्टिंग भी करना चाहें तो कर सकते हैं। 1050 के एक टाइट स्टॉप लॉस लेके चलिए। पहला टारगेट आपके लिए one one, you know, rather you know one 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 zero one zero का रहेगा, दूसरा टारगेट 990 का।